Hello friends, नमस्कार and welcome to ETC Bollywood Business. मैं हूं Komal Nahta. आज का एपिसोड हम इसी आशा के साथ शुरू करते हैं कि आपका नया साल बहुत ही हैप्पी नोट पर शुरू हुआ होगा। तो film industry के लिए ये नया साल कैसे शुरू हुआ है, आइए देखते हैं रिव्यूज में। आज के रिव्यूज में आज रिलीज हुई है Mumbai Can Dance Saala और Take It Easy. इसके अलावा दूसरी फिल्में भी रिलीज हुई है, लेकिन हम इन दो फिल्मों को रिव्यू करेंगे। तो let's begin with the review of Mumbai Can Dance Saala. Mumbai Can Dance Saala एक डांस बार गर्ल आलिया की कहानी है। Alia, that is Ashima Sharma. Actually ये डांस बार गर्ल गिरफ्तार हो जाती है, खून के जुर्म में पकड़ी जाती है। इसने अपने ही boyfriend Sameer, that is Prashant Narayanan का खून किया है। क्यों खून किया है, इसकी बैक स्टोरी क्या है, that is what the film's major part is. And अंत में इस लड़की को, यानी इस बार गर्ल को, आलिया को जेल होती है या वो रिहा कर दी जाती है, ये आपको फिल्म के खत्म होने पर पता चलता है। तो आइए सबसे पहले डिस्कस करते हैं इस फिल्म की कहानी, पटकथा और संवादों को। इस फिल्म के राइटर सचिंद्र शर्मा है, S Sachindra, who is also the film's director. और जहां तक कहानी का सवाल है, कुछ भी नया नहीं है। एक्चुअली ये फिल्म जब शुरू होती है, शुरू में ही आपको एहसास हो जाता है कि this one is heavily inspired by Madhur Bhandarkar's Chandni Bar, लेकिन कंपैरिजन वहीं खत्म हो जाता है, क्योंकि जहां मधुर भंडारकर की चांदनी बार एक बेहतरीन फिल्म थी, वहीं Mumbai Can Dance Saala बहुत ही शैलो फिल्म है। आलिया किस तरह, किस प्रकार एक डांस बार गर्ल बनी और उनकी जर्नी कैसी रही, ये सब बताया गया है फिल्म में। तो कहानी में कुछ भी नयापन नहीं है और screenplay ऐसा है कि एक के बाद एक जब सीन्स आते हैं, जब ड्रामा अनफोल्ड होता है, ऑडियंस यही सोचते रह जाती है कि आखिर क्या कहने की कोशिश की जा रही है। समीर, जो कि आलिया के बॉयफ्रेंड होते हैं, the role is played by Prashant Narayanan, वो एक आदमी का खून कर देते हैं because उन्हें आलिया को मिलने दुबई जाना होता है, plus he wants to become an underworld don. तो वो खून क्यों करते हैं, किसका खून करते हैं एंड उसकी सजा क्या होने वाली है, कुछ भी क्लियरली नहीं बताया गया है। ऑफ कोर्स आपको ये क्लियरली बताया गया है कि जिसके लिए वो आदमी जिसको प्रशांत नारायणन उर्फ समीर ने मारा है, तो उसका जो बॉस है वो अब समीर का यानी प्रशांत नारायणन के खून का प्यासा है। लेकिन पुलिस क्या कर रही है, पुलिस को क्या लीड मिली है एंड समीर बच के क्या कर रहे हैं, ये बहुत ही हैपहैज़र्ड फैशन में बताया गया है। प्लस जो आलिया डांस बार में काम करती है, नाचती है, वहां पर एक और डांस बार गर्ल है Julie, who is like the head of all the dance bar girls. And Julie क्यों आलिया से नफरत करती है, कभी बहुत प्यार करती है, कभी प्यार जताती है, कभी नफरत जताती है। जूली का समीर के साथ 36 का आंकड़ा क्यों है, इन सब पर रोशनी डालने की कोशिश भी नहीं की गई है। और अगर इन सब चीज़ों पर रोशनी डालने की कोशिश भी की गई है, because they are so uninteresting, बतौर ऑडियंस आपको इन सब चीज़ों में दिलचस्पी आती ही नहीं है and therefore you remain completely disconnected and not involved. यूं कहिए screenplay बहुत ही बचकाना लिखा गया है। एंड जहां तक डायलॉग्स का सवाल है, the dialogues are quite pedestrian. हम यहां पर एक ही एग्जाम्पल देंगे, जब जूली यानी राखी सावंत को रॉकी यानी किरण झंझानी पर गुस्सा आता है and Rocky is the choreographer who trains all the dance bar girls in dancing. तो जब जूली को रॉकी पर गुस्सा आता है, उन्हें रॉकी को यह कहना है कि तुम झोपड़पट्टी वाले की तरह बिहेव कर रहे हो, लेकिन वो उन्हें सिर्फ झोपड़पट्टी बुलाती है। तो डायलॉग्स इस प्रकार के हैं, therefore we say the dialogues are quite pedestrian. और अब एक नजर डालेंगे एक्टर्स के परफॉर्मेंसेस पर। Ashima Sharma doesn't look the bar girl she plays और उनका परफॉर्मेंस भी बहुत बहुत ज्यादा ऑर्डिनरी है। Prashant Narayanan is just about okay. Kiran Janjani, उन्हें करने के लिए कुछ विशेष नहीं दिया गया है and he is barely average. Rakhi Sawant, she gets more than she can chew. In fact वो जो कपड़े पहनती है, they are an eyesore and her performance is nothing to shout about. हाँ, एक डांस में वो डेफिनेटली चमकी है, लेकिन इतना लंबा रोल राखी सावंत को दिया गया है तो आप सोचते रह जाते हैं कि ऐसी क्या बात है, उन्हें इतना लंबा रोल क्यों दिया गया, because she fails to deliver. Aditya Pancholi also doesn't have a role of much consequence and he's just about all right. Shakti Kapoor जो कि एक effeminate costume designer की भूमिका निभा रहे हैं, he passes muster. कुछ बेहतरीन काम नहीं है, बहुत ही ऑर्डिनरी किस्म से उन्होंने एक्टिंग की है। There is Mukesh Tiwari as the police officer. He is all right. There is also Pankaj Berry as another police officer. उन्होंने भी काम ठीक-ठाक किया है। एक कॉमेडियन है वीआईपी, उनकी कॉमेडी किसी को समझ ही नहीं आती है बिकॉज उनके कॉमिक सीन्स में हंसी बिल्कुल नहीं आती है। Then there is Raj Premi, there is also Usman Khan and there is Latish Jha. All of them are very very routine, very very ordinary. Gargi Patel जो कि आलिया की मां की भूमिका निभा रही है, she has her moments. और बाकी सपोर्टिंग एक्टर्स छोटे बड़े रोल्स में हैं, उन्होंने अपना अपना काम एवरेज भी नहीं किया है। और अब एक नजर डालेंगे डायरेक्शन और दूसरे टेक्निकल एस्पेक्ट्स पर।
Sachindra Sharma के निर्देशन में यह फिल्म बनी है एंड ये कहना कि उनका निर्देशन कमजोर है बिल्कुल सही होगा, because he has not been able to involve the audience, neither with his story nor with his narrative style. In fact, narration इतना haphazard है कि आपको फिल्म देखते वक्त लगता है कि आखिर ये फिल्म बनी तो बनी क्यों। फिल्म में संगीत बहुत ही ऑर्डिनरी है, बहुत ही रूटीन है। हाँ, एक गाना, चुम्मा वाला गाना जिस पर राखी सावंत का डांस है, वो गाना डेफिनेटली म्यूजिकली बहुत ही बढ़िया है एंड उसका पिक्चराइजेशन भी अच्छा है। बाकी songs are just about okay. Choreography also is nothing to shout about. Cinematography, art direction, editing, इन सब डिपार्टमेंट्स में भी ये फिल्म बहुत ही कमजोर है। Overall Mumbai Can Dance Saala audience को पसंद नहीं आएगी। वैसे भी आज इस फिल्म की ओपनिंग बेहद बेहद कमजोर लगी है। Of course it was not expected to take a good start, specially because of lack of face value. और ये कहना मुश्किल नहीं है कि this film will prove to be an unmitigated flop. जी हाँ, बहुत बड़ी फ्लॉप साबित होगी। और अब आते हैं Take It Easy की तरफ। Take It Easy is about parents who put pressure on their children to excel in studies, sports, in every sphere of life. Actually उन पेरेंट्स की कहानी है जो अपने छोटे-छोटे बच्चों पर इतना प्रेशर डालते हैं कि क्लास में फर्स्ट आना चाहिए, स्पोर्ट्स में फर्स्ट आना चाहिए, you must excel in this, you must excel in that, और इतना प्रेशर डालते हैं। प्रेशर की वजह से उन छोटे-छोटे नादान मासूम बच्चों पर क्या गुजरती है, ये दिखाया गया है इस फिल्म में। जाहिर सी बात है कि ये पेरेंटल प्रेशर की कहानी है, तो एक school is the focal point of this story. School में बहुत सारे बच्चे पढ़ रहे हैं और Raj Zutshi और ज्योति गौबा का भी बच्चा, that is master Prasad Reddy, वो भी पढ़ता है। एंड साथ में Dipannita Sharma अटवल और जॉय सेनगुप्ता, उनका भी बच्चा यानी मास्टर यश घानेकर, वो भी पढ़ रहा है। एंड इन दोनों में हमेशा कंपटीशन रहता है। दोनों बच्चों के पेरेंट्स डांटते हैं, फटकारते हैं, यहाँ तक कि मारते भी हैं अपने बच्चों को जब वो एक्सेल नहीं करते हैं, क्योंकि दोनों बच्चों के पेरेंट्स ये चाहते हैं कि उनका बच्चा सर्वश्रेष्ठ रहे। एक्चुअली Raj Zutshi जो है, उन्होंने ओलंपिक्स जीतने की बहुत कोशिश की थी इन हिज हेडेज, बट उनका लेग इंजर हो गया था और इसलिए वो ओलंपिक्स में जीत नहीं पाए थे। Therefore he is frustrated and he wants that his son excel in sports, और इसलिए वो अपने बेटे को, that is master Prasad Reddy को बहुत मारते हैं जब भी वो स्पोर्ट्स में अच्छा परफॉर्म नहीं करता है या स्कूल में अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दे पाता है। And obviously the pressure for master Prasad Reddy is too much. After all वो इतना छोटा बच्चा है। यहां दूसरी तरफ जॉय सेनगुप्ता अपने बेटे को, played by master Yash Ghanekar, उसे भी बहुत मारते हैं, बहुत पीटते हैं एंड उनका पूरा फ्रस्ट्रेशन बच्चे पर निकालते हैं जब भी वो बच्चा परफॉर्म नहीं कर पाता है। और इसलिए एक बार मास्टर यश घानेकर यानी Dipannita Sharma अटवल और जॉय सेन गुप्ता का बेटा रेस में जीत तो जाता है, फर्स्ट आ जाता है, लेकिन बाद में ही ब्रेक्स डाउन और अपने फैमिली मेंबर्स को बताता है कि उसने अपने राइवल यानी Raghu, that is master Prasad Reddy के राह में कीले फेंक दी थी, जिसकी वजह से एक कील उसके पैर में लग गई थी, मास्टर प्रसाद रेड्डी के पैर में लग गई थी और इसलिए फर्स्ट आते आते वो गिर गया था and therefore master Yash Ghanekar had come first. तो ऐसे अनफेयर मींस बच्चे यूज करने लग जाते हैं, लेकिन धीरे-धीरे इन दो बच्चों को बात समझ में आ जाती है और ये तो दो दोस्त बन जाते हैं, but the parents are of course at loggerheads. और फिर एक ऐसा मोड़ आता है when the pressure gets too much for master Prasad Reddy, यानी Raj Zutshi और ज्योति गौबा के बेटे पर इतना प्रेशर आता है कि वो भाग जाता है और भागते भागते बीच पर बेहोश हो जाता है। क्योंकि वो स्कूल यूनिफॉर्म में है, इसलिए स्कूल की chairperson Reema Desai, that is Supriya Karnik, she gets very angry because उन्हें ऐसे लगता है कि उनके स्कूल का स्पॉटलेस रेपुटेशन जो है अब दांव पर लग चुका है, बिकॉज आखिर एक स्कूल के यूनिफॉर्म में बच्चा बेहोश पाया गया था, वो भी इतना छोटा बच्चा ऑन द बीच, और इसलिए वो उस बच्चे के पेरेंट्स यानी Raj Zutshi और ज्योति गौबा को पूछे बिना साइकाइट्रिस्ट को उस बच्चे को रेफर करती है, जिस वजह से पेरेंट्स को बहुत गुस्सा आता है। पेरेंट्स और चेयरपर्सन में बहुत गर्मा-गर्मी होती है, कहा सुनी होती है, एंड हमारी जो चेयरपर्सन है that is Supriya Karnik, she is such an egoistic lady कि वो उस बच्चे को स्कूल से रस्टिकेट कर देती है। यहां तक कि उस बच्चे की छोटी बहन वो भी उसी स्कूल में पढ़ती है, उसे भी रस्टिकेट कर देती है। रस्टिकेट करते वक्त साथ में ये चैलेंज देती है उस बच्चे के फादर को यानी Raj Zutshi को कि अगर हिम्मत है तो आने वाले रेसेस में आपके बच्चे को जीत कर या जितवा कर बताइए। ये चैलेंज Raj Zutshi एक्सेप्ट करते हैं, लेकिन हमारी जो चेयरपर्सन है वो बहुत ही स्कीमिंग और बहुत ही विकेड लेडी है और वो कुछ ऐसी प्लॉटिंग और प्लानिंग करती है कि ये नामुमकिन होगा कि वो बच्चा यानी मास्टर प्रसाद रेड्डी जीत जाए रेस में। She ensures that the race would be won by her student, that is Master Yash Ghanekar. तो क्या यश घानेकर रेस जीतते हैं या फिर जीत मास्टर प्रसाद रेड्डी की होती है? और जिसकी भी जीत होती है, कैसे जीत होती है, क्या होता है, that is shown in the climax. तो आइए सबसे पहले डिस्कस करते हैं इस फिल्म की कहानी, पटकथा और संवादों को।
This film has been scripted by Sunil Prem Vyas, who is also the director of the film. वैसे तो सुनील प्रेम व्यास की कहानी अच्छी है, नोबल इंटेंशंस वाली है, क्योंकि फिल्म के जरिए, कहानी के जरिए ये मैसेज देने की कोशिश की गई है कि पेरेंटल प्रेशर जब बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो बच्चे की हालत ख़राब हो सकती है, बच्चा किन किन टेंशन से गुजरता है ये बताया गया है इस कहानी के जरिए। So the story is well intentioned, लेकिन साथ में ये कहना पड़ेगा कि तारे ज़मीं पर से जो इंस्पिरेशन इस कहानी ने लिया है वो बहुत ही ज़्यादा ऑब्वियस है, बहुत ही ज़्यादा है इंस्पिरेशन, और इसलिए नयापन नहीं है इस फिल्म में। जहां तक सुनील प्रेम व्यास के screenplay का सवाल है, it is full of gaping holes. सबसे पहली बात तो ये कि Raj Zutshi जो किरदार प्ले कर रहे हैं, he plays the character of Azad, the father of Raghu, and as you all know Raghu's character is played by master Prasad Reddy. तो वो अपने बेटे को इस कदर मारते हैं, इतनी बेरहमी से मारते हैं जब भी वो अंडर परफॉर्म करता है कि आपको लगता है ये आदमी जल्लाद है। लेकिन यही आजाद सडनली एक हीरो बन जाते हैं जब उनका सामना होता है स्कूल के चेयरपर्सन रीमा देसाई के साथ। उस सीन में ऐसे लगता है कि ये आजाद तो बहुत भले, बहुत अच्छे इंसान हैं, बट जो वैम्प है वो है स्कूल की चेयरपर्सन। दैट इज राइट, लेकिन ऐसा change of heart, sudden change of heart क्यों हुआ? हाँ, इस सीन में अगर आजाद अपनी गलती एडमिट करते तो डेफिनेटली इस सीन में तालियां पड़ सकती थी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता है। सडनली आप ये पाते हैं कि एक इंसान जो जल्लाद लगा था आपको, वो सडनली अपने बच्चे के फेवर में कैसे बोल रहा है, जबकि उसने अपने बच्चे को ही इतना पीटा था, इतना मारा था, for no reason, no apparent reason at all. और इसलिए आपको उस सीन में जो इमोशंस महसूस होने चाहिए, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। सेकेंडली, जब उस स्कूल की चेयरपर्सन को समझाने बड़े बुजुर्ग आते हैं, this character is played by Vikram Gokhale, वो उन्हें बहुत समझाते हैं कि एक डिजर्विंग बच्चे को रस्टिकेट करके उन्होंने ठीक नहीं किया है। तब रीमा देसाई उन्हें इतना इतना सुनाती है और साथ में ये कहती है कि मेरे बचपन में भी ऐसा ही कुछ हुआ था, somebody had insulted me very badly and उस वजह से I took it as a challenge and today I have reached the position I have reached because of that. तो एक तरफ तो वो बहुत ही इविल लेडी है, बहुत ही नेगेटिव इंटेंशंस है उनके, जब वो बच्चे को रस्टिकेट करती है, she doesn't have the good of the child at heart. और दूसरी तरफ वो खुद ही कहती है कि मुझे जब चैलेंज दिया गया था जब मैं छोटी थी, I had accepted this challenge and therefore I became a very strong person and I have risen to such great heights. तो एक तरफ आपको लगता है कि ये इतनी इविल लेडी है, दूसरी तरफ आपको लगता है कि she is throwing a similar challenge to The father of the child she has rusticated without having his good at heart. कहने का मतलब है कि बहुत ही कंफ्यूज्ड सा कैरेक्टराइजेशन है उस स्कूल की चेयरपर्सन का। screenplay की शायद सबसे बड़ी खामी एक और है, जैसे ड्रामा अनफोल्ड होता है आपको ये बताने की कोशिश की गई है कि too much of parental pressure is wrong and ऐसे पेरेंट्स जो कि अपने मासूम बच्चों पर बहुत ज़्यादा प्रेशर डालते हैं to perform and perform well, वो एक्चुअली विलन्स हैं। लेकिन क्लाइमैक्स में आपको ऐसे लगता है कि उन पेरेंट्स को या उन पेरेंट्स की विलनी को तो साइड में रख दिया है and the real vamp is the school's chairperson. तो ड्रामा कभी भी किसी भी मोड में किसी भी डायरेक्शन में चले जाता है और इसलिए ऑडियंस कंफ्यूज हो जाती है कि आखिर इस फिल्म के जरिए आप क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं। So all in all the screenplay is quite weak. And जहां तक सुनील प्रेम व्यास के डायलॉग्स का सवाल है, the dialogues ought to have been far more punch packed. ये डायलॉग्स अगर ज़्यादा वजनदार होते तो फिल्म में, फिल्म देखने में ज़्यादा मज़ा आता। तो ये तो हुई बात स्क्रिप्ट की। आइए अब एक नज़र डालते हैं एक्टर्स के परफॉर्मेंसेस पर। Raj Zutshi has done well but in some scenes only. बाकी सीन्स में ऐसे लगता है that he has gone overboard because he is very loud. Dipannita Sharma Atwal definitely is very restrained and does a fine job. Joy Sengupta ने भी बढ़िया काम किया है। Jyoti Gauba is quite all right. Anang Desai definitely makes his presence felt with his performance. Supriya Karnik is loud and crass at times. ऐसे लगता नहीं है कि वो इतने बड़े स्कूल की चेयरपर्सन है। कुछ सीन्स में उन्होंने भी अच्छा काम किया है, लेकिन कुछ सीन्स में खासकर जब उनका झगड़ा हो रहा है with the parents of Raghu, उन सीन्स में ऐसे लगता है कि ये ऐसे रास्ते वाली फाइट में इंडल्ज कर रही है। It almost looks like a street fight. So her performance doesn't befit her status. Master Prasad Reddy जो कि रघु की भूमिका निभा रहे हैं एंड मास्टर यश घानेकर जिन्होंने अजय की भूमिका निभाई है, दोनों ने बहुत ही बढ़िया काम किया है। In fact the two little ones are so natural that आप आश्चर्यचकित रह जाते हैं। Baby Smera Jadhav looks cute. Sulabha Arya definitely makes her presence felt. Virendra Saxena as the Hindi teacher has his moments, लेकिन बहुत लंबा चौड़ा रोल नहीं है। Vikram Gokhale also makes his presence felt. He definitely leaves a mark because उनका जो छोटा सा रोल है, he definitely leaves a lasting impression. Rashmi Sharma as the loud and crass paternal aunt of Dipannita Sharma Atwal, she has her moments. उन्होंने भी काम अच्छा किया है। इनफैक्ट उनके परफॉर्मेंस पर एक हल्की सी मुस्कान आ जाती है because she entertains.
Then there are some special appearance actors like Vikram Gokhale, Brijendra Kala, Lalit Tiwari and Vijay Kashyap. All of them definitely have done reasonably good jobs. कुछ बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है, लेकिन जो भी काम किया है ठीक ठाक किया है। तो ये तो हुई एक्टर्स के परफॉर्मेंसेस की बात। आइए अब एक नज़र डालते हैं डायरेक्शन और दूसरे टेक्निकल एस्पेक्ट्स पर। ये फिल्म सुनील प्रेम व्यास के निर्देशन में बनी है एंड उनका निर्देशन ठीक ठाक है। He knows the craft but he has not been able to involve the audience, maybe because of his weak script. Screenplay में इतनी सारी खामियां हैं that he is not really able to hold the audience's attention for too long. But साथ में ये कहना पड़ेगा कि सुनील प्रेम व्यास ने बच्चों से एंड बड़ों से काम अच्छा लिया है। जहां तक म्यूजिक का सवाल है, the music has been composed by Papli Priya, Sushant Kishore, Style Bhai and Subhi, and music is just about okay. Actually functional है क्योंकि गाने कोई भी हिट नहीं हुए हैं। जहां तक लिरिक्स का सवाल है, बहुत सारे सॉन्ग राइटर्स ने गानों को लिखा है। यहां पर हम एक थीम सॉन्ग की बात करेंगे। That song as far as lyrics go bears so much resemblance to the song Meri Maa from Taare Zameen Par, which was penned by Prasoon Joshi, that audience को ये गाना देखते वक्त सुनते वक्त थोड़ा एम्बैरेसमेंट फील होता है। The songs have been choreographed by Sameer and Arsh Tanna and the choreography is just about functional. Sushant Kishore का बैकग्राउंड म्यूजिक बहुत ही ऑर्डिनरी है। Camera work is quite all right, sets are okay and Sunil Prem Vyas की editing is ordinary, is so-so. तो ओवरऑल Take It Easy का Box Office पर परफॉर्मेंस किस प्रकार का रहेगा? पहले तो Take It Easy में फेस वैल्यू ना के बराबर है और वैसे भी मेरिट्स भी कुछ विशेष नहीं है। हाँ, द इंटेंशंस आर नोबल, लेकिन अगर केवल इंटेंशंस पर फिल्म चल सकती तो ये डेफिनेटली चलती, बट दैट डजेंट हैपन और इसलिए Take It Easy will find the going tough. ये Box Office पर कुछ भी नहीं कर पाएगी। वैसे भी आज इस फिल्म की ओपनिंग बेहद बेहद कमजोर लगी है। तो दोस्तों, इसी के साथ हम आज के एपिसोड के अंत में आ चुके हैं। हमारी मुलाकात अब सोमवार को होगी ETC Bollywood Business के एक और मजेदार एक्साइटिंग एपिसोड में। इन द मीन टाइम आपके कोई सुझाव, कोई सजेशंस हो तो please do write in to us at Bollywood business at zeenetwork.com. And if you have any questions relating to the world of cinema, तो उठाइए अपना मोबाइल फोन, टाइप कीजिए बी बिज, स्पेस छोड़िए, टाइप कीजिए अपना पूरा सवाल, स्पेस छोड़कर अपना नाम टाइप करके भेजिए 57575 पर। You can follow us on Twitter at ETC Bollywood. This is Komal Nahta bidding you goodbye and hoping that you have a nice fun filled weekend.